Hello everyone, स्वागत है आपका आज के इस इंट्रोडक्टरी प्रेजेंटेशन में। आज से हम शुरुआत कर रहे हैं हमारी एक बहुत ही स्पेशल सीरीज की, जिसे हमने बनाया है नेटिव हिंदी स्पीकर्स के लिए, यानी उनके लिए जिनकी मूल भाषा हिंदी है और वो इंग्लिश को सीखना चाहते हैं बोलचाल के लिए, कम्युनिकेशन के लिए। इस पर्टिकुलर कोर्स में, Spoken English के इस कोर्स में हम लोग बहुत ही सिस्टमेटिक ऑर्डर में ग्रामर के हर रूल को समझेंगे, बेसिक लेवल से लेकर यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच से लेकर एडवांस लेवल तक की हम कंप्लीट ग्रामर इसमें कवर करेंगे, जिससे आपका स्कूल सिलेबस तो कंप्लीट होगा ही होगा, साथ ही अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या भविष्य में प्लान कर रहे हैं तो भी आपको मदद मिलेगी। हर रूल को समझने के बाद उसके ऊपर बेस्ड हम कई तरह की एक्सरसाइजेस करेंगे टू रीइंफोर्स our learning, ताकि हम बेहतर तरीके से उस रूल को समझ सकें। हम वर्ड्स भी सीखेंगे, उनके मीनिंग्स भी समझेंगे, ताकि हम अपनी वोकेबुलरी को यानी वर्ड पावर को भी इंप्रूव कर सकें। इसके अलावा हम लोग डेली यूज सेंटेंसेस जो होते हैं वो भी समझेंगे, ताकि डे टू डे लाइफ में जो सेंटेंसेस काम आते हैं वो आपके ब्रेन का, आपके कम्युनिकेशन का पार्ट बन सके। तो वेल, सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि इंग्लिश सीखने की जरूरत क्या है, आखिर क्या जरूरत है हमें इंग्लिश इंप्रूवमेंट की। ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो इस बात को एस्टेब्लिश करते हैं that English is the world's own local language. अंग्रेजी जो है वो दुनिया की अनिवार्य भाषा है। अगर हम कुछ पॉइंट्स को देखें, English is a global language. अंग्रेजी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। अगर आप दुनिया के लोगों के साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो एकमात्र लैंग्वेज जो सबसे ज्यादा यूज की जाती है वो है English language. English is the language of internet. अंग्रेजी जो है वो इंटरनेट की भाषा है। अगर आप मेल लिखना चाहते हैं, कम्युनिकेट करना चाहते हैं लोगों के साथ इंटरनेट पे, तो सबसे ज्यादा कंटेंट जो अवेलेबल है वो इंग्लिश लैंग्वेज में है। तो इसलिए आपको इंग्लिश आनी जरूरी है। English is the language of technology and science. अगर आप टेक्नोलॉजी को पढ़ना चाहते हैं, आप साइंस को पढ़ना चाहते हैं, then you must know English. तब तो इंग्लिश बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जितनी भी बुक्स अवेलेबल हैं वो most of the books are available in English language only. Then comes people who speak English fluently have more job opportunities. मुझे नहीं लगता कि इस बात में किसी को शक होगा कि जो लोग बेहतर इंग्लिश बोलते हैं उनके लिए बेहतर जॉब अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल होती हैं। जब भी आप किसी इंटरव्यू में पार्टिसिपेट करते हैं तो आपसे जो इंटरव्यूअर क्वेश्चंस करता है, ही ऑलवेज आस्क्स इन इंग्लिश। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, travelling is a lot easier with a good knowledge of English.
अगर आप सिर्फ विदेशों में ही नहीं, अगर आप देश के अलग-अलग हिस्सों में भी ट्रैवल करते हैं या ट्रैवल करने की इच्छा रखते हैं तो आपको इंग्लिश आनी चाहिए, क्योंकि कई ऐसे रीजनल स्टेट्स हैं जहां की भाषा आपको नहीं आती है और अगर आप वहां जाते हैं तो आपके लिए इंग्लिश अनिवार्य है। That's why we must learn how to speak English. चलिए अब हम बात करते हैं उन चार फैक्टर्स के ऊपर जो डिटरमाइन करते हैं कि किसी भी भाषा को, सिर्फ इंग्लिश ही नहीं, किसी भी फॉरेन लैंग्वेज को हम किस तरह से सीख सकते हैं। अगर आप कोई भी फॉरेन लैंग्वेज सीखना चाहते हैं, सिर्फ इंग्लिश ही नहीं, दुनिया की कोई भी भाषा, तो आपको सुनने से शुरुआत करनी चाहिए। हम दुनिया की कोई भी भाषा सीख सकते हैं सुनकर। आप अपने बचपन को याद कीजिए कि आपने आपकी मदर लैंग्वेज को, मातृभाषा को किस तरह से सीखा। क्या आपके पेरेंट्स ने आपको व्याकरण पढ़ाया आपकी भाषा का? नहीं। You learned your mother language by listening to your parents. आपने आपके पेरेंट्स को बोलते हुए सुना, आपके एल्डर्स को बोलते हुए सुना, and with the course of time you started imitating them. धीरे धीरे आप उनकी नकल करने लगे, उन शब्दों को दोहराने लगे और इस तरह slowly and gradually you learn to speak your mother language. इस तरह से आप आपकी मातृभाषा को सीख गए। दुनिया की कोई भी भाषा बोलना इसी प्रोसीजर से सीखा जाता है। अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं, इंग्लिश बोलना चाहते हैं, तो आपको सुनने से शुरुआत करनी चाहिए और सुनने के लिए आप ऐसे कंटेंट को चूज करें जो आसान हो, जो सरल हो। इनिशियल लेवल पे कई लोग ये करते हैं कि वो डायरेक्टली फॉरेन नेटिव स्पीकर्स को सुनना चालू करते हैं। आप इंडियन स्पीकर्स की इंग्लिश ऑडियो रिकॉर्डिंग्स से चालू करें। यूट्यूब पर ऐसा ढेरों कंटेंट अवेलेबल है सुनने के लिए। जैसा मैंने कहा कि शुरुआत में ऐसा कंटेंट चुने जो आसान हो, सरल हो। जैसे आप स्टोरीज से चालू कर सकते हैं, एनिमेटेड मूवीज को देखें ताकि आप बेहतर समझ पाएं। अगर कोई वर्ड आपको समझ में नहीं आता है तो आप डिक्शनरी से कंसल्ट करें। आप ध्यान दें कि उनका एसेंट कैसा है, उनका लहजा कैसा है, वो किस तरह से किसी पर्टिकुलर वर्ड को प्रोनाउंस करते हैं, उच्चारित करते हैं, और आप वैसा ही बोलने का अभ्यास करें। सुनते समय सिर्फ सुने और ध्यान से सुने, and listen the content repetitively, और उस कंटेंट को बार-बार सुने ताकि आप बेहतर तरीके से उसे समझ पाएं। ऐसी चीजें चुनें जिनमें ज्यादा से ज्यादा डायलॉग्स हों, ताकि वो छोटे-छोटे स्मॉल डायलॉग्स जो हैं वो आपके ब्रेन का हिस्सा बन सके। आप इंग्लिश, आप आपकी मदर लैंग्वेज कैसे बोलते हैं? क्या आप पहले सेंटेंसेस को फ्रेम करते हैं? नहीं। Sentences they just come to you, वो ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में आते हैं। तो जब आप छोटे-छोटे डायलॉग्स को रिपीटेटिवली सुनते हैं, बार-बार सुनते हैं, तो वो आपके कम्युनिकेशन का हिस्सा बन जाते हैं। Then comes reading. सुनने के साथ-साथ आप पढ़ना भी चालू करें। पढ़ने की शुरुआत आप स्टोरी बुक्स से कर सकते हैं, आप ऐसी चीजें पढ़ें जो आपके इंटरेस्ट की हो पर सरल हो समझने में। कई लोग क्या करते हैं कि डायरेक्टली वो द हिंदू या द टाइम्स ऑफ इंडिया से शुरुआत करते हैं। नहीं, आप ऐसे कंटेंट को पढ़ें जो इंटरेस्टिंग हो, सरल हो, जैसे स्टोरी बुक्स पढ़ें, कॉमिक्स पढ़ें और लाउडली पढ़ें, क्योंकि जब आप उसको लाउडली पढ़ते हैं तो साथ-साथ आप बोलने का अभ्यास भी कर रहे हैं। देन कम्स स्पीकिंग। पढ़ने के साथ-साथ, सुनने के साथ-साथ जब आपको कुछ-कुछ समझ में आने लगे तो आप बोलने का अभ्यास भी चालू करें। आप आपके फ्रेंड्स के साथ बात करें, आपके एल्डर्स के साथ बात करें, और अगर कोई भी नहीं है तो आप खुद के साथ बात करें, सेल्फ प्रैक्टिस करें। आप खिड़की से बाहर देखें, आते जाते लोगों के बारे में बताएं, डिस्क्राइब करें पासर्स बाय के बारे में, वो क्या कर रहे हैं, कहां जा रहे हैं, क्या हो रहा होगा उनकी जिंदगी में। Whatever comes in your mind speak out. जो मन में आए वो बोलें, भले ही गलत हो, पर बोलने की कोशिश करें। देन कम्स राइटिंग। कुछ कुछ लिखने का भी अभ्यास करें, क्योंकि आगे चलकर आपको कई बातें आपकी लाइफ में बहुत काम आएगी। आपको मेल्स लिखना होगा लाइफ में, तो ये सारी प्रैक्टिसेस आपको बहुत काम आएगी। तो एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है कि हम इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं, तो अगर इंग्लिश बोलने के लिए सुनना, पढ़ना और बोलने का अभ्यास जरूरी है, then what is the significance of learning English grammar? तो फिर english grammar सीखने का क्या औचित्य है, क्या इंपॉर्टेंस है? एक्चुअली ग्रामर सीखना इसलिए जरूरी है क्योंकि ग्रामर आपको यह समझने में मदद करेगा कि जो भी आप सुन रहे हैं, जो भी आप पढ़ रहे हैं या जो भी आप बोल रहे हैं वो ग्रामेटिकली कितना करेक्ट है। ये आपको सेंटेंस फॉर्मेशन से परिचित कराएगा। That's why it is very important to learn grammar. तो ये था एक छोटा सा परिचय इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में। अब हम आपसे मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, do like, share and subscribe. Thank you very much.